Myra Fashion, Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नमस्कार, मैं सुशील पाल और MTTV INDIA पर आज बात उन मासूम बच्चे और बच्चियों की जिन्होंने मां की कोख से इस दुनिया में जन्म तो लिया, लेकिन सिस्टम में मौजूद स्वास्थ्य सेवाओं ने उनसे उनके जीने का अधिकार ही छीन लिया। जिन माँ बाप ने अपने लाडले और लाडों को खो दिया वो अस्पताल और घर में गमगीन बैठे हैं, लेकिन प्रदेश की सरकार और विपक्षी पार्टियां बच्चों की मौत पर राजनीतिक रोटियां सेक रही हैं। शासन और सरकार ने लचर स्वास्थ्य सेवाओं और बच्चों की मौत पर दोषी अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया है। सरकार ने पीडियाट्रिक्स विभाग के एचओडी अमृतलाल बैरवा को हटा दिया है और उनकी जगह डॉक्टर जगजीत सिंह को पीडियाट्रिक्स विभाग के एचओडी की जिम्मेदारी दे दी है। लेकिन सिर्फ कोटा तक ही ये कार्रवाई सीमित क्यों है? क्योंकि बेहतर इलाज और सुविधाओं के अभाव में तो जोधपुर के डॉक्टर संपूर्णानंद मेडिकल कॉलेज में भी महीने भर से 102 नवजात समेत 146 बच्चों की मौत हो चुकी है। बीकानेर में एक सौ बासठ की, बूंदी में 10 मासूम जिंदगी की जंग हार चुके हैं। जोधपुर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का गृह जिला है, उसके बावजूद मेडिकल कॉलेज के अधिकारी इन मौतों को सामान्य बता रहे हैं। वहीं मुख्यमंत्री गहलोत जोधपुर में बच्चों की मौत के सवाल को भी अनसुना कर गए। और इन सबके बीच दिल्ली से कोटा के जेके लोन अस्पताल पहुंची केंद्रीय जांच कमेटी की रिपोर्ट से कुछ जानकारी MTTV INDIA को प्राप्त हुई है, जिसके मुताबिक कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अस्पताल के 77% वार्मर काम नहीं कर रहे थे। साथ ही कहा है कि बच्चों की मौत रोकने के लिए जल्दी से जल्दी जो भी संभव हो वो करना होगा। कमेटी के निरीक्षण का तथ्यात्मक रिपोर्ट में तीन महत्वपूर्ण जानकारियां भी दी गई है, जिसमें जिक्र है कि क्षमता से अधिक यहां मरीजों को भर्ती किया गया है। एसएनसीयू में जितने बेड थे उससे 180% अधिक मरीज वहां पर भर्ती किए गए, यानी कि सुविधाएं नहीं होने के बावजूद बच्चे भर्ती कर लिए गए और उन्हें इलाज नहीं दिया जा सका। 4 बच्चों पर एक स्टाफ होना चाहिए था, लेकिन 13 बच्चों पर एक स्टाफ था, यानी कि गंभीर बच्चों की देखरेख हो ही नहीं सकती थी। नतीजा, समय पर उन्हें दवाई और इलाज नहीं मिल सका और बच्चों की मौत होती चली गई, जिस पर किसी अधिकारी ने सरकार को खुश करने के चक्कर में कभी भी आपत्ति दर्ज नहीं कराई। और इसके साथ ही अत्यधिक सर्दी के बावजूद 77% वार्मर खराब थे, यानी कि बच्चों को सर्दी से नहीं बचाया जा सका और हाइपोथर्मिया की वजह से बच्चों की जानें जाती गई। खैर, कई सवाल हैं जिनका जवाब ना तो सरकार देना चाहती है और ना ही शासन, क्योंकि नाकामी तो सिस्टम की ही है।